नमशकाल डीवी नीूस में आपका स्वागत है रतन टाटा के निधन के बाद अब टाटा ट्रस्ट की कमान किसके हातों में होगी इस सस्पेंस पर से अब परदा हट गया है रतन टाटा के उत्तराधी कारी की तलाश पूरी हो गई है आपको बता दे कि रतन टाटा के निधन के बाद अब टाटा ट्रस्ट की कमान नोयल टाटा सभालेंगे टाटा ट्रस्ट के नए चेर्में नोयल टाटा को लेकर शुकरवार को टाटा ट्रस्ट की एहम बैठक में ये फैसला लिया गया है टाटा ग्रूप की मार्केट में लिस्टेड 29 कम्पनियों का बाजार पुंजी करण करीब 403 अरब डॉलर यानी 49 लाग करोड रोपे हैं उत्तराधी कारी पर चर्चा करने के लिए टाटा ट्रस्ट की आज मुंबई में बैठक होई रतन टाटा की सौतेली भाई नोयल टाटा को टाटा ट्रस्ट का चेर्मेन बनाने पर मुहर लगी ये बैठक टाटा संस के पूर्व चेर्मेन और इस परोग कारी संगठन की प्रेरक शक्ती रहे रतन टाटा की 9 अक्टूबर को 86 वर्ष की आयू में निधन के बाद हुआ है रतन टाटा को 10 अक्टूबर को मुंबई में पूरे राज की संबान के साथ अंतिम विदाई दी गई उन्होंने अपनी मरत्यों से पहले अपने उत्तराधी कारी की नियुक्ती नहीं की थी आपको बता दे कि नोईल टाटा रतन टाटा के सौतेले भाई हैं जो पिछले 40 सालों से टाटा ग्रूप के साथ जुड़े हुए है फिल हाल में अलग-अलग टाटा ग्रूप की कम्पनियों के बोर्ड में शामिल है साथ ही वे टाटा समू की डीटेल कंपनी Trent Tata International Limited Tata Investment Corporation के चेर्मेन भी है साथ ही Tata Steel और Titan के वाइस चेर्मेन है उनके कारिकाल में Trent की सफलता की शांदार सीर ही चगी है